हेलो नमस्कार मित्रों, देखिए आपके सामने जो दिख रहा है भैया, हर किसी के साथ ये प्रॉब्लम होता है, डिस्प्ले उखड़ जाता है भैया, बहुत तकलीफ होता है क्योंकि डिस्प्ले डलाना तो पंद्रह सौ दो हज़ार लग जाते हैं। तो मैं इसके नीचे गम डाल के चिपकाते कैसे हैं वो आपको बताऊंगा भैया, ज़रूर वीडियो देखिए पूरा। जी हाँ, और आपके मन में कुछ कमेंट हैं तो हमें ज़रूर करके बताइए भैया। जी हाँ जी, तो हमने एक टीचर की मदद से उसको ऊपर उठाया है और उसको थोड़ा अच्छे से टिनर डाल के क्लीन कर लेते हैं भैया। उसके बाद आपके पास कोई भी कंपनी का गम क्यों नहीं हो, अच्छी तरह लगाना है। अगर आप चाहो तो, अगर आपका पूरा डिस्प्ले उठा हुआ है और पूरा निकल रहा है तो आप खोल के अच्छे से डिस्प्ले चिपका सकते हो, बट वो एक साइड से उठा हुआ है और एक साइड से लगा हुआ चिपका हुआ है, इसके लिए ये एक काफ़ी अच्छी क्वालिटी दमदार भैया। इसके अंदर क्या रहता है कि भैया आपका जो डिस्प्ले फूटने की संभावना बहुत कम रहती है। अच्छी तरह से आपके पास कोई भी कंपनी का गम क्यों नहीं हो, अच्छी तरह से आपको धीरे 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 लगाना है। ध्यान रखें गम को अंदर नहीं जाना देने जाने देना है। अगर आपका गम थोड़ा बहुत भी अंदर चला गया तो क्या होता है कि अगर आपके जो डिस्प्ले, आपकी डिस्प्ले है वो अंदर कोई थोड़ा गम जाने की वजह से काली दिख जाती है भैया, तो ज़रूर आपको ध्यान रखना है। जी हाँ, अच्छे से आपको चारों तरफ जहाँ जहाँ आपका निकल रहा है वहाँ पर थोड़ा थोड़ा गम डालिए, ज़्यादा गम डालने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद आपके पास अगर रबर है तो रबर लेके अच्छे से चिपका दीजिए भैया। जी हाँ, रबर लगा दीजिए, दो तीन रबर लगा दीजिए ऊपर। तो रबर लगाने की वजह से क्या होता है कि भैया आपका जो भी गम है अच्छे से सूख जाता है। अगर आप ऐसे ही छोड़ दो तो फिर बाद में वो भी ख़राब हो जाता है और आपकी डिस्प्ले है थोड़ी ऊपर उठने लगती है, क्योंकि जो बॉडी फ्रेम रहता है उससे थोड़ी ऊपर रहेगी। अगर गम गम के ऊपर आप टैप नहीं लगाया डिस्प्ले के ऊपर तो, जी हाँ, रबर नहीं लगाया तो। देखिए हमने अच्छी तरह से चिपका के रबर लगा देते हैं भैया। चार चार तरह के रबर लगाते हैं, एक तो नीचे लगा देते हैं, दो सेंटर में और एक ऊपर भैया। जी हाँ, सेंटर सेंटर वाले आप एक एक डबल या सिंगल लगा सकते हो, और नीचे वाले जो रहते हैं और ऊपर वाला रहता है भाग, वहाँ पर आपको अच्छे से चिपका देना है, अच्छे से लगाना है रबर। तो हमने रबर लगा दिया है भैया। वीडियो कैसा लगा ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं भैया। जी हाँ, कमेंट करके बताएंगे तो मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा भाई।